मित्रों नमस्कार। आसमान में उड़ते हुए हेलीकॉप्टर को तो आपने कई बार देखा होगा, पर क्या आपको ये पता है कि यह कौन से सिद्धांत पर कार्य करता है? किसने इसका फर्स्ट प्रोटोटाइप लॉन्च किया था? हेलीकॉप्टर किस ऊंचाई तक उड़ सकता है? इसकी मैक्सिमम स्पीड क्या हो सकती है? इसकी लाइफ कितनी होती है? हेलीकॉप्टर में ट्रैवल करना कितना सेफ है? इसकी कीमत क्या होगी? और साथ ही Aeroplane और हेलीकॉप्टर में बेसिक डिफरेंस क्या है? तो फिर आइए आज हम आपके तथा विशेषकर आपके बच्चों के इन्हीं फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस का आंसर देने की कोशिश करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है कि यह काम कैसे करता है। देखिए, किसी भी ऑब्जेक्ट को उड़ने के लिए पहली शर्त है कि उसे ग्रेविटी के अगेंस्ट लिफ्ट होना होगा। अगर हम नेचर की बात करें तो अभी तक हमने बर्ड्स को लिफ्ट होते हुए देखा है, जो कि विंग्स या पंखों की मदद से लिफ्ट लेती हैं। इसके पीछे बर्नौली प्रिंसिपल कार्य करता है। यह प्रिंसिपल बताता है कि how the speed of air and atmospheric pressure are related together. जब स्पीड बढ़ती है तो रोटर के ऊपर का एटमॉस्फेरिक प्रेशर डाउन होता चला जाता है। और आप कहेंगे कि रोटर होता क्या है? रोटर हेलीकॉप्टर के ऊपर लगा हुआ एक बड़ा सा पंखा होता है, जिसके बहुत तेज गति से स्पिन करने के कारण हेलीकॉप्टर के ऊपर का एटमॉस्फेरिक प्रेशर लो हो जाता है और हेलीकॉप्टर लिफ्ट कर जाता है। रोटर के जो विंग्स होते हैं वो एंड्स की ओर कर्व्ड होते हैं, जबकि बॉटम की ओर फ्लैट। रोटर के विंग्स का यह शेप एरोडायनेमिक्स के अनुकूल होता है, जिसे एयरफॉइल कहा जाता है। यह शेप रोटर के ऊपर की एयर को तेजी से घुमाता है, जबकि नीचे की एयर उतना तेज नहीं घूमती। इसके कारण हेलीकॉप्टर के ऊपर का एटमॉस्फेरिक प्रेशर तेजी से डिक्रीज होने लगता है और हेलीकॉप्टर हवा में लिफ्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने यह आता है कि इसका invention कब और कैसे हुआ। हालांकि 1860 के आसपास से ही वर्टिकल फ्लाइट के सैकड़ों प्रयास किए जाते रहे हैं, लेकिन सबसे पहले 1907 में फ्रेंच एविएटर पॉल कॉर्नू पहले ऐसे व्यक्ति बने जिन्होंने अपने स्वयं के डिजाइन किए हुए हेलीकॉप्टर से 20 फीट ऊंचाई तक फ्लाई किया। लेकिन 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को रशिया के इगोर सिकोर्स्की तथा वॉट सिकोर्स्की द्वारा वी एस थ्री हंड्रेड नाम से फर्स्ट प्रैक्टिकल हेलीकॉप्टर से स्टेटफोर्ड कनेक्टिकट में पहली उड़ान भरी। इसलिए सिकोर्स्की को ही हेलीकॉप्टर के invention जनक माना जाता है। तब से लेकर आज तक हजारों इंजीनियर्स ने अपनी बरसों की मेहनत और स्किल्स से कई बेहतरीन हेलीकॉप्टर मॉडल्स डेवलप कर लिए हैं।
इस सीरीज का नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हेलीकॉप्टर किस हाइट तक उड़ सकता है। जनरली एक सामान्य हेलीकॉप्टर 10,000 से लेकर 14,000 फीट के एल्टीट्यूड तक हॉवर कर सकता है, लेकिन कुछ टरबाइन इंजन हेलीकॉप्टर्स समुद्र तल से 25,000 फीट तक की हाइट तक उड़ सकते हैं। इस मामले में फिक्स्ड विंग एयरक्राफ्ट्स या Aeroplane अधिक एडवांटेज की स्थिति में दिखाई देते हैं और वे अपने पावरफुल इंजन, विंग्स और प्रोपेलर्स की मदद से 40,000 फीट की हाइट तक भी आसानी से फ्लाई कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हेलीकॉप्टर की मैक्सिमम स्पीड क्या होती है। इसकी मैक्सिमम क्रूजिंग स्पीड मॉडल्स और उनके इंजन की पावर पर डिपेंड करती है, परंतु सामान्यतः यह 100 से 150 मील प्रति घंटा या 160 से लेकर 240 किलोमीटर प्रति घंटा की होती है। हालांकि हेलीकॉप्टर की स्पीड को जनरली नॉट में या नॉटिकल माइल में मेजर करते हैं। एक नॉट या नॉटिकल माइल 1.852 किलोमीटर के बराबर होता है। इसकी तुलना में aircraft काफी अधिक स्पीड से उड़ सकते हैं। सामान्यतया aircraft लगभग 1000 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से आसानी से उड़ सकते हैं, जबकि फास्टेस्ट क्रूजिंग aircraft 2400 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड टच कर सकते हैं, जिनमें Fighter Plane प्रमुख हैं। इन्हें सुपरसोनिक aircraft भी कहते हैं। सुपरसोनिक अर्थात सोनिक से अधिक तेज, अर्थात आवाज की गति से भी तेज चलने वाले aircraft सुपरसोनिक aircraft कहलाते हैं। जनरली ये बॉम्बिंग और फाइटर aircraft होते हैं। अब हम जानने की कोशिश करते हैं कि हेलीकॉप्टर की जर्नी कितनी सेफ है। सेफ्टी मेजर्स को देखते समय सबसे पहले हमें यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि यह सिंगल इंजन के बजाय मल्टी इंजन हेलीकॉप्टर हो, ताकि किसी कारण से भी यदि प्राइमरी इंजन बंद हो या खराब हो जाए तो सेकेंडरी इंजन फंक्शनल हो जाए। दूसरा, जब हम फ्लाइट पर जा रहे हों तो सोर्स, डेस्टिनेशन तथा एनरूट वेदर के अगले कुछ घंटों का क्लियर फोरकास्ट हमें पता हो। यदि आप खराब वेदर की कंडीशन में ट्रेवल करते हैं तो टर्बुलेंस के कारण हेली के क्रैश होने का खतरा बढ़ जाता है। सेफ्टी मेजर्स में भी aircraft हेलीकॉप्टर से बेटर कंडीशन में होते हैं। आप सभी लोग इसकी कीमत को अवश्य जानना चाहेंगे, क्योंकि आप अवश्य जानना चाहेंगे कि फ्यूचर में किसी दिन इसको ओन किया जा सकता है या नहीं।
Shape, size, brand, engine and seating capacity के आधार पर इसकी कॉस्ट कुछ लाख रुपए से लेकर कई करोड़ तक हो सकती है। जैसे कि यदि एक टू सीटर सस्ते हेलीकॉप्टर की बात करें तो इसकी कीमत अट्ठावन लाख रुपए है। अगर आप हायर एंड की ओर जाना चाहें तो high cruising speed, powerful engine और ज़्यादा सीटिंग कैपेसिटी वाले हेलीकॉप्टर आपको कई करोड़ में मिलने वाले हैं। भारत में मौजूद normal two seater personal use helicopter जो काफी प्रचलित है वह है रॉबिन्सन r22 helicopter और इसकी कीमत है एक करोड़ इकहत्तर लाख रुपए। वहीं Bell B two hundred six Jet Ranger जो कि फाइव सीटर हेलीकॉप्टर है जिसे सेना और आम नागरिक दोनों ही खरीद सकते हैं और इसकी कीमत है चार करोड़ अस्सी लाख रुपए। लेकिन हेलीकॉप्टर को खरीद लेना ही काफी नहीं है, इसकी annual servicing and maintenance, storage fees, fuel cost, insurance cost, registration fees and taxes, pilot salary आदि कुछ ऐसे खर्चे हैं जो आपको रेगुलर इंटरवल्स पर करने ही करने हैं, जो कि लाखों रुपए प्रतिवर्ष तक होती है। अब बात करते हैं हेलीकॉप्टर की लाइफ कितनी होती है। हालांकि यदि आप हेलीकॉप्टर को ठीक से मेंटेन करते हैं तथा इसकी सभी टेक्निकलिटीज का सही समय पर ध्यान रखते हैं तो आप 40 से 50 साल तक इसकी फ्लाइट का आनंद ले सकते हैं। लेकिन आपको डीजीसीए से समय-समय पर इसकी फिटनेस का सर्टिफिकेट लेते रहना होगा। अभी तक हमने जितने भी बिंदुओं पर बातचीत की, हेलीकॉप्टर को एयरक्राफ्ट से पीछे ही पाया, लेकिन हेलीकॉप्टर की एक ऐसी विशेषता है जो कि फिक्स्ड विंग एयरक्राफ्ट को काफी पीछे छोड़ देती है। हेलीकॉप्टर की यह खूबी है कि वह छोटी सी जगह पर भी लैंडिंग और टेक ऑफ बहुत आसानी से कर सकता है। अपने रोटर की मदद से हेलीकॉप्टर अपनी पोजीशन से सीधे वर्टिकली टेक ऑफ कर पाने में सक्षम है, जबकि एयरक्राफ्ट के लिए कम से कम डेढ़ किलोमीटर लंबे रनवे की जरूरत होती है। इसलिए हेलीकॉप्टर का प्रयोग air ambulance, search and rescue के साथ ही टिपिकल लोकेशंस पर मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए करना हो, चाहे अमीर लोगों को अपने किसी पर्सनल कार्य से कहीं बाहर जाना हो, सब कुछ आसानी से हो सकता है। इस प्रकार आज हमने हेलीकॉप्टर के बेसिक प्रिंसिपल्स के साथ ही उसकी कई अंतरंग बातों को बहुत गहराई से समझा। भविष्य में भी इसी प्रकार के educatinalcontent को पाते रहने के लिए बने रहिएगा हमारे साथ। जय हिंद।